जब कोई आपको चिढ़ाए, मजाक मजाक में ही आपको सुनाए, अक्सर वो आपका मजाक उड़ाए, एक तरीके से आपको ह्यूमिलिएट करे, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। Hello, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. ऐसी कंडीशन जब आप अपने फ्रेंड सर्कल के बीच में होते हैं ना, और कोई आपसे मजाक कर रहा होता है, आपको किसी चीज़ को लेकर के चिढ़ा रहा होता है, तो कभी-कभी ना मजाक थोड़ा सा आगे बढ़ जाता है। ऐसे में आपको बुरा भी लगता है, आप थोड़ा सा इंसल्ट फील करते हैं। आप अपने आप को लेकर ना बिल्कुल भी कुछ भी टॉलरेट नहीं कर पाते हैं, कोई भी बात अपने खिलाफ बिल्कुल नहीं सुन पाते हैं। ऐसे में ना आप रिएक्ट करते हैं, और जब आप रिएक्ट करते हैं ना, वो सिचुएशन थोड़ा सा सीरियस हो जाता है, क्योंकि आप अपना आपा खो देते हैं और ये चीज़ें ना बाकी लोगों को साफ नज़र आता है। ऐसे में आपका जो मजाक सामने उड़ रहा था ना, वो पीठ पीछे उड़ने लगता है। लोग पीठ पीछे आपकी बुराई करने लगते हैं, आपके ऊपर हंसने भी लगते हैं, क्योंकि आपने रिएक्ट करके ना ये चीज़ शो कर दी कि आप अंदर से कितने वीक हैं। हंसी मजाक को या किसी भी सिचुएशन को, किसी भी चीज़ को आप ठीक से हैंडल नहीं कर पाते हैं। इसके बजाय अगर आप भी उसके साथ मजाक करते या आप उसकी बात को सीरियस ना लेते, आप खुद उस बात पर हंसते, तो वो कंडीशन, वो सिचुएशन ना इतना ज़्यादा ख़राब ना होता और बाद में आपको उस चीज़ के लिए ना पछताने की भी ज़रूरत ना पड़ती। वो चीज़ शायद वहीं पर ख़त्म हो जाती। जब भी ऐसी कोई कंडीशन आए ना, आपका कोई मजाक उड़ा रहा हो और आप भी उसे जवाब देना चाहते हैं, तो उस चीज़ को ना हंसी मजाक में ही दीजिए। आप उसे मान लीजिए कि हाँ बिल्कुल सही है, तुम्हारा ऑब्जर्वेशन क्या कमाल का है, मतलब तुम्हारे पास इतना टाइम है कि तुम मेरे बारे में इतना सोचती हो, मैं तुम्हारे लिए इतनी इम्पॉर्टेंट हूँ, ये जानकर काफ़ी अच्छा लगा, तुम्हारे पास मेरे लिए इतना टाइम है। या फिर आप कह सकते हैं कि अभी तुमने तो कुछ जाना ही नहीं, अभी काफ़ी कुछ जानना है तुम्हें मेरे बारे में, काफ़ी टाइम लगता है तुम्हें किसी चीज़ को समझने में, चलो कोई नहीं, समझ में तो आया। इस टाइप की चीज़ें जब आप कहते हैं ना, तो इससे वो चीज़ मजाक में ही सही बट उस तक आपका मैसेज पहुंच जाता है और कंडीशन या सिचुएशन ना सीरियस नहीं होती है। इस तरीके से रिलैक्स मोड में जवाब देने से ना ये चीज़ दिखाई देता है कि आपके ऊपर दूसरों के ओपिनियन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको समझ में सब आता है बट आप उस चीज़ से डिस्टर्ब नहीं होते हैं। इस तरीके से आप उसके मजाक को ना उसी पर ले जाते हैं, बेवकूफ़ या फिर वीक नज़र नहीं आते हैं, बल्कि आप स्मार्ट नज़र आते हैं। आपको पता है आपको कहाँ और क्या रिएक्शन देना है।
फेस।
एक्सप्रेशन ना सबसे ज़्यादा मायने रखता है, तो उसे सही रखिए।
आप हंस कर उसे thank you भी कह सकते हैं। अगर आप बिल्कुल कूल नज़र आएंगे, अगर आपके चेहरे पर बिल्कुल शिकन नहीं होगी, अगर आपके फेस पर स्माइल होगी, वो कुछ भी कहे आपके ऊपर असर नहीं होता है, अंदर से कॉन्फिडेंट है तो उसका मजाक उसी पर भारी पड़ जाता है। कोई बड़ा आपको ऐसा कुछ कहता है जो आपको पसंद नहीं आता है, आपका मजाक उड़ाता है, आपको चिढ़ाता है, तो ऐसे में आपके फेस पर एक छोटी सी स्माइल और साथ में thank you बोलना या फिर हंसकर वहाँ से चले जाना, स्माइल करके वहाँ से उठकर चले जाना, यही उसका जवाब होता है। इसी से उसे पता चल जाता है कि आपके मन में उसके लिए कोई ख़ास जगह नहीं है। जिस तरीके से वो आपको पसंद नहीं करता है ना, उसी तरीके से वो भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है। ये चीज़ शो हो जाती है और उसे एहसास भी हो जाता है इस चीज़ का।
अगर आप
सैड होते हैं, आपको गुस्सा आता है या आपके फेस का एक्सप्रेशन एकदम से चेंज हो जाता है, तो ये सारी चीज़ें ना नोटिस की जाती हैं और इससे आप सामने वाले को अंदर ही अंदर खुश कर देते हैं। तो आपको अपने फेस का एक्सप्रेशन जो है ना वो सही रखना है और वो तभी होगा जब आप अंदर से उस चीज़ को सीरियस नहीं मानेंगे या फिर उसकी बातों का असर आप पर नहीं होगा। आप खुद को लेकर कॉन्फिडेंट होंगे। कोई कुछ भी कहे इससे आपके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसकी बातों में ना बिल्कुल सच्चाई नहीं है। नाराज़ होने से ना बातें और बढ़ती हैं। वहाँ पर जो लोग भी होते हैं ना वो बाद में आगे और लोगों को भी आपके बारे में बताते हैं कि पता है उस दिन क्या हुआ था, वो कैसे रिएक्ट किया था। अगर आप हंसी मजाक को नहीं हैंडल कर पा रहे हैं ना तो अच्छा होगा कि आप इस चीज़ का पार्ट ही ना बने, आप ज़्यादा किसी के साथ उठे बैठे ही ना, या जैसे ही ये चीज़ें स्टार्ट होना आप वहाँ से हट जाइए, या फिर आप लिमिटेड बोलिए। आप खुद भी दूसरों को क्या कह रहे हैं और दूसरों के साथ कैसा बिहेव कर रहे हैं इस पर भी ध्यान दीजिए। कभी-कभी ना इसी हंसी मजाक के चक्कर में ना लड़ाई हो जाती है, मनमुटाव हो जाता है, कहा सुनी हो जाती है और आपको कभी ना किसी और के थ्रू पता चलता है कि वो इंसान आपके बारे में ऐसा कुछ कह रहा था, फिर आपको और दुख और तकलीफ़ होता है। इसलिए इस सिचुएशन को आने से आपको ही रोकना है। आपको ना उतना ही बोलना है जितना कि आप खुद के लिए सुन सकते हैं। दूर दूर से ऐसे इंसान से आप मतलब रखिए जो हमेशा दूसरों की खिंचाई करते हैं, जो ऐसा मजाक करते हैं ना जो सुनकर बुरा भी लग जाता है। तो ऐसे इंसान से आपका दूर रहना थोड़ा सा आपके लिए ही अच्छा है। ज़्यादा किसी के साथ उठते बैठते हैं ना तो ये चीज़ें ज़रूर होती हैं। अगर आपने अपने इमोशंस को, अपने गुस्से को कंट्रोल करने का हुनर सीख लिया तो इससे ना आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी सिचुएशन हो, आप उसे ईज़िली हैंडल करने लग जाते हैं। तो ये चीज़ ना अपने अंदर डेवलप करिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और सब्सक्राइब भी करिए। अपना ध्यान रखिए।